और अब खबर राम की नगरी आयोध्या से जहाँ पर सर्यू नदी में एक विशाल का एक घड़ियाल तरता हुआ नजर आया ज़ा और घड़ियाल को देखने के बाद वहाँ पर हड़कम बच गया एक तरफ अयोध्या में दुपोद्सफ की तयारी चल गई है दुपोद्सफ को लेकर के जोरो शोरो से तयारी की जा रहे तो वहीं सर्यू में घड़ियाल दिखने से लोगों में दहशत सहल गई है हलाकि एक्सपर्ट की माने तो सर्यू में शान प्रवती के घडियाल पाई जाते हैं जो जल्दी इंसानों को नुक्सान नहीं पहुचाते और अब खबर राम की नगरी आयोध्या से जहांपर सर्यू नदी में एक विशाल का घडियाल तरता हुआ नजर आया जिया और घडियाल को देखने के बाद वहाँ पर हड़कम बच गया एक तरफ अयोध्या में दुपोटसफ की तैयारी चल गई है दुपोटसफ को लेकर के जोरो शोरों से तैयारी की जा रहे तो वहीं सर्यू में घडियाल दिखने से लोगों में दैशत सहल गई है हलाकि एक्सपर्च की माने तो सर्यू में शांक रवती के घडियाल पाई जाते हैं जो जल्दी इसानों को नुकसान नहीं पहुंचाते